दोस्तों आप कंफ्यूज हैं कि android tv लिया जाए या google TV लिया जाए और आपका कंफ्यूजन खत्म होने का नाम नहीं ले रहा। और बहुत सारे लोग जो है ना मुझसे ये सवाल करते हैं कि google TV और android tv, मुझे लगा कि लोगों को समझ आएगा, बट अब फाइनली जो है इस वीडियो को बनाने का वक्त आ गया कि google TV और android TV के बारे में लोगों को बताया जाए। तो यहाँ पे सारा कन्फ्यूजन मैं आज आपका दूर करूँगा। android TV google TV में डिफरेंस क्या है, क्या google TV एंड्रॉयड का है, एंड्रॉयड गूगल का है, क्या कन्फ्यूजन है, सारा कन्फ्यूजन आज ख़त्म होने वाला है। और आपको ये भी बताऊँगा कि कौन सा आपके लिए TV बेस्ट है, आपको 43, 32, 50, 55, 65 इंच android TV में परचेज़ करना चाहिए या आपको परचेज़ करना चाहिए google TV में। तो उनके लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मैं दूंगा, जिससे कि आपको हेल्प मिलेगी कि आप उनको परचेज़ कर सकते हैं और आपका सारा कन्फ्यूजन दूर होने वाला है कि आपको android tv लिया जाए या google TV लिया जाए। दोस्तों मैं हूं Sachin Gill, नमस्ते। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि google TV और android TV में बहुत बड़ा कन्फ्यूजन रखने की ज़रूरत है नहीं, क्योंकि android TV और google TV दोनों ही गूगल कंपनी के प्रोडक्ट है। गूगल जो प्रोडक्ट है वो अल्फ़ाबेट का प्रोडक्ट है, तो यानी कि अल्फ़ाबेट की एक पेरेंट कंपनी है गूगल। तो आप सब जानते हैं गूगल सर्च इंजन और बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो गूगल ने अपना पहला TV जो लॉन्च किया था वो लगभग 2010 स्टार्ट किया था, मतलब बहुत सारी चीज़ें, बट वो इतना महंगा था उस टाइम लोगों ने लिया नहीं। तब 2014 में android tv शुरुआत हुई। android tv के बाद जो है 2020 में google TV की शुरुआत हुई। अब बेसिकली अब दोस्तों सबसे ज़रूरी चीज़ कि android tv वही है जैसे कि आपका स्मार्टफोन चलता है ना, वो उसमें एंड्रॉयड चलता है, वो बेसिकली है वही वही सारी चीज़ें, बट यहाँ पर लार्जर स्क्रीन। अब लार्जर स्क्रीन में बहुत सारी डिफ़िकल्टीज आती हैं, जैसे कि लार्ज स्क्रीन होती है तो लार्ज साइज होते हैं अलग अलग TV के। दोस्तों यहाँ पे जो बहुत सारे TV बनते थे तो लोग यार कहते थे कि उनमें जो है हमें इंटरनेट का मज़ा मिल जाए, तो गूगल ने सोचा कि क्यों ना हम android tv को इसमें उतार दिया जाए। तो गूगल यहाँ पे बहुत ही बढ़िया तरीके से ऐप्स देता था और वो कंपनी उसको अपने TV में इंस्टॉल करती थी। इंस्टॉल करने के बाद आपके पास आता था एक android tv. दोस्तों अब android tv में वो बहुत सारी ऐप्स आने लगी, बट यहाँ पे एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी कि android tv में जो अपडेट था ना वो मिलता नहीं था प्रॉपरली। दोस्तों यहाँ पे जो स्पेसिफिकेशन थी वो उस तरीके की नहीं होती थी, तो एंड्रॉयड अपडेट नहीं मिलता था। तो आपने बहुत सारे TV देखे होंगे जो एंड्रॉयड 9 पर हैं वो 9 पर हैं, 10 पर कभी गए नहीं, जो 10 पर हैं वो 11 पर नहीं गए, तो यहाँ पे प्रॉब्लम थी। तो उसके बाद बहुत सारी चीज़ों को देखते हुए गूगल ने अपना ये google TV कर दिया। ये बेसिकली इसका अपडेटेड वर्जन है android tv. अब बहुत सारी कंपनी कहती है ये जो है जो क्रोम ओएस है गूगल का उस पर बना हुआ है। बेसिकली अब आप इनको कह लीजिए या तो क्रोम बेस्ड कह लीजिए या एंड्रॉयड बेस्ड कह लीजिए, सब सिस्टम लाइनक्स बेस्ड ओएस पर ही चलते हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं android tv और google TV में डिफरेंस है। तो सबसे पहले तो यूज़र इंटरफेस का आपको डिफरेंस मिलेगा और बहुत अच्छा। यहाँ पे जो android tv है उसमें जो टाइल्स मिलेंगी वो आपको इसी तरीके से इतनी ही बड़ी टाइल्स मिलेंगी, बट google TV में थोड़ी सी बड़ी और टाइल्स आपको मिलती हैं अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट।
जो ओ टी टी ऐप्स हैं वहाँ से कंटेंट दिखता है, उनके पीछे आपको शैडो दिखती है और शैडो भी ग्रेडियंट कलर की, जिससे कि जो वहाँ पे आपको थंबनेल दिख रहा है उसी कलर की ग्रेडियंट शैडो वहाँ पे आती है, जो कि देखने में बहुत ही खूबसूरत लगता है। मतलब आप कहें android TV Google TV में से कुछ पिक करना हो यूज़र इंटरफेस के मुकाबले में, तो वो google TV मैं कहूँगा। अब android tv जो था वो हाल ही में अपडेट हुआ है, वो भी एक तरीके से कहिए google TV का मिनी वर्जन कह लीजिए, बट उसमें जो यूज़र इंटरफेस है वो बहुत सारी चीज़ें नहीं है, मतलब लिमिटेशन है, है वो android tv. तो इस तरीके से होता है। दोस्तों android tv पे क्या होता है, अलग अलग ऐप का कंटेंट आपको android tv के होम पेज पर दिखता था, उसी के अकॉर्डिंग वो चीज़ें दिखती थी। बट google TV में जो रिकमेंडेशन है कंटेंट की, वो चाहे आपकी ऐप इंस्टॉल हो या ना हो, वो आपको रिकमेंडेशन हर ऐप से दिखाएगा और उसके बाद वो कंटेंट आपको पसंद है तो उसको डाउनलोड कर सकते हैं और वहीं से आप वो चीज़ें देख सकते हैं। सब्सक्रिप्शन लेने के बाद जहाँ पे फ्री है वहाँ पे सब्सक्रिप्शन लेने की ज़रूरत नहीं। तो यहाँ पे ये डिफरेंस आ गया कि वहाँ पे आपकी जो ऐप इंस्टॉल है android tv में उससे ही रिकमेंडेशन आती थी, बट google TV में रिकमेंडेशन हर ऐप से आएगी, वो चाहे ऐप आपके पास इंस्टॉल है या नहीं। यहाँ पे अलग बात करें यूट्यूब से, तो यूट्यूब का जो कंटेंट था वो android tv में आपको मिलता था एक ही जगह पर, चाहे आपका सब्सक्रिप्शन फीड हो तो सब्सक्रिप्शन मान लो बहुत सारे लोगों की ले रखी तो एक ही जगह पर वो एक साथ आपको दिखाई देती थी, यूट्यूब की सब्सक्रिप्शन फीड रिकमेंडेशन भी आती थी। बट दोस्तों google TV में यूट्यूब का सब्सक्रिप्शन आप देख सकते हैं, बट वो अलग अलग कंटेंट क्रिएटर के हिसाब से अगर आप चूज़ करना चाहते हैं कि यार मैं चाहता हूँ कि Seven Sense Tech का जो है सब्सक्रिप्शन फीड देखूँ तो आप देख सकते हैं। तो वहाँ पे कंटेंट आपको जो है अच्छे से दिखाई देता है यूट्यूब से भी, तो आप वहाँ पे मिस नहीं करते। तो जो सब्सक्राइब बटन आप दबाते हैं ना, उसकी वहाँ पे फीड मिलती है। तो जल्दी से हमारा भी सब्सक्राइब बटन है उसको ज़रूर दबाइएगा। तो यानी कि यूट्यूब का जो एक्सपीरियंस है वहाँ पे बेहतर आपको नज़र आता है। दोस्तों यहाँ पे android tv में आपको लाइव फीड जैसा ऑप्शन नहीं मिलता, बट google TV में लाइव फीड मिलता है। लाइव फीड मतलब अलग अलग चैनल से, जैसे कि ऑनलाइन कुछ ओ टी टी ऐप्स हैं, लाइव चैनल वो दे रही हैं, तो वहाँ पे लाइव फीड आप देख सकते हैं। हालांकि इंडिया में लाइव फीड अभी अवेलेबल नहीं है, आने वाले टाइम में हो सकता है अवेलेबल हो जाए, तो लाइव चैनल वहीं पे देख सकते हैं। प्लस ये भी देख सकते हैं लाइव चैनल में कौन सा प्रोग्राम चल रहा है और वो उसकी ड्यूरेशन कितनी हो गई, कितना वो दिख चुका है, कितना वो रह रहा है। तो ये भी एक अच्छा है, वरना आपको डिस्कवर करना कंटेंट बहुत मुश्किल होता था। और यहाँ पे जो सेटअप बॉक्स है उसके साथ भी इंटीग्रेशन है, तो वहाँ भी लाइव फीड उसकी भी आपको मिल सकती है। तो google TV में अच्छे से जो डिस्कवर करना है कंटेंट वो अच्छा है। दोस्तों नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो यहाँ पे सबसे बड़ा डिफरेंस है जो android tv में वहाँ पे प्रोफाइल आप नहीं बना सकते, मल्टीपल प्रोफाइल, किड्स प्रोफाइल, यहाँ पे अलग-अलग अकाउंट बना सकते हैं, जबकि google TV में आप मल्टीपल प्रोफाइल बना सकते हैं। सपोज आपके घर में तीन लोग हैं, उनकी अलग-अलग प्रोफाइल बनाई है, तो कंटेंट रिकमेंडेशन भी उसके हिसाब से अलग-अलग आएगी। मैंने आपको बोला था कि google TV में जो कंटेंट का रिकमेंडेशन है वो मतलब कहिए कि आपके बिहेवियर पर होता है। बिहेवियर पर कैसे, आपने क्या कंटेंट देखा उसके अकॉर्डिंग आपको अलग वही नेक्स्ट कंटेंट उससे मिलता जुलता दिखाएगा। तो ये गूगल सर्च इंजन गूगल असिस्टेंट उन पर चलता है और साथ ही साथ गूगल का जो सर्च ग्राफ है या बिहेवियर ग्राफ है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, उनको देखते हुए जो यहाँ पे कंटेंट डिस्कवर करना वो आपके अकॉर्डिंग होगा। ऐसा नहीं है कि दूसरा क्या देख रहा है उससे मतलब नहीं, बट जो आपको अच्छा लग रहा है वही चीज़ें मिलेंगी। तो यहाँ पे कहें तो google TV बहुत पर्सनलाइजेशन कंटेंट आपको देता है, तो इसलिए प्रोफाइल भी अलग अलग होनी चाहिए। सपोज मैं कुछ और देखता हूँ, दूसरा बंदा कुछ और देखता है, तो वहाँ पे प्रोफाइल अलग नहीं होगी तो वही कंटेंट दिखेगा, तो मेरा एक्सपीरियंस ख़राब हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे किड्स प्रोफाइल भी आपको मिलती है, मतलब आपके बच्चे हैं वहाँ पे आप चाहते हैं कि यार वो कंटेंट उस तरीके का ना देखें। पेरेंटल कंट्रोल आपको एंड्रॉयड में मिल जाएगा, बट google TV में आपको किड्स प्रोफाइल आपके बच्चों के अकॉर्डिंग भी आप बना सकते हैं, जो कि एक बहुत ही कमाल का ऑप्शन। दोस्तों नेक्स्ट अगर बात करें तो यहाँ पे सॉफ्टवेयर अपडेट जो है google TV में आपको अच्छे से मिलेगा। मतलब अगर सपोज करिए आज एंड्रॉयड 12 आ रहा है तो हो सकता है आपको 13 भी मिल जाए, क्योंकि वो गूगल की तरफ से है, तो वहाँ पे वो एक्सपीरियंस मिलेगा, जबकि आपको एंड्रॉयड वाले में नहीं मिलता। तो google TV में आपको जो है अपडेट सॉफ्टवेयर का मिलता रहेगा। अब दोस्तों बात करें google TV लेना चाहिए आपको या android tv लेना चाहिए। दोस्तों अगर आप कहें एक्सपीरियंस के हिसाब से, अगर हम जो TV लेते हैं तो वो लेते हैं अपने एंटरटेनमेंट के लिए। कंटेंट डिस्कवर करना आज की दौर में बहुत ही मुश्किल है और अच्छा कंटेंट देखना बहुत ही इम्पॉसिबल टास्क है, तो इसलिए मेरे हिसाब से google TV आज के दौर के लिए बेहतर है, तो आप उसको लीजिए। तो google TV के आपको 32 inch, 43 inch, 50 inch, 55, 65 inch के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहाँ से चेक कर सकते हैं कौन सा TV है। जब भी ये वीडियो चलेगी वहाँ पे लिंक अपडेट होते रहेंगे, जो भी उस टाइम का लेटेस्ट होगा वो आप चेक कर सकते हैं। अब बहुत सारे लोग कहेंगे क्या android tv बेकार है, आपके पास है, जिन लोगों के पास है क्या उसको अपग्रेड करना चाहिए? नहीं, अगर आपके पास android tv है तो बिल्कुल आपको अपग्रेड करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो भी वही काम कर रहा है। बट हाँ, कभी आपको सोचा कि यार मुझे जो है ना पर्सनली अब नया TV लेना ही, तब आप google TV ले सकते हैं। तो यहाँ पे कंटेंट डिस्कवर करना आसान होता है, यूज़र इंटरफेस बहुत ही कमाल का होता है, तो इसलिए वो TV वहाँ पर बेस्ट है। तो google TV आप लीजिए। तो दोस्तों ये था google TV और android TV. I hope आपका कंफ्यूजन अब खत्म हो गया होगा, और ख़त्म हुआ तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कर देना दोस्तों के साथ कि उन्हें भी पता लग जाए google TV क्या है। और इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करके बताना वीडियो कैसी लगी। Thank you so much, धन्यवाद।